हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं Prince_Kumar स्वागत करता हूं आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल Prince Tech में। दोस्तों, आज हम देखेंगे कि कैसे हम इलेक्ट्रिक बिल को सबमिट कर सकते हैं। इससे पहले हमने वीडियो बना रखा है कि हम कैसे इलेक्ट्रिक बिल को डाउनलोड कर सकते हैं, और आगे मैं जो वीडियो बनाऊंगा उसमें मैं दिखाऊंगा आपको कि कैसे हम इलेक्ट्रिक बिल को इंस्टॉलमेंट में पे कर सकते हैं। तो चलिए आज का हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम गूगल क्रोम पे आ जाते हैं। यहाँ पे हम सर्च करेंगे S B P D C L dot co dot in, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में जाके। ये पेज खुलने के बाद यहाँ हम देखेंगे south Bihar power distribution company limited, जो कि SBPDCL का ऑफिशियल वेबसाइट है। इसमें हम क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ हम देख सकते हैं कि आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आ, आ जाइएगा। ऑफिशियल वेबसाइट पे आने के बाद हम स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ हम देख सकते हैं स्मार्ट मीटर बैलेंस देखने एवं भुगतान हेतु। उस पर क्लिक करने के बाद हमारा ये पेज खुल के आएगा। यहाँ पे आप सी ए नंबर आपको डालना होगा, जो आपका कंज्यूमर नंबर होता है या उपभोक्ता संख्या हम भी उसको बोलते हैं। हम यहाँ पे अपना उपभोक्ता संख्या डाल देते हैं। उपभोक्ता संख्या डालने के बाद सबमिट करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं आपका यहाँ पे सी ए नंबर दिखेगा और जिस किसी के नाम पे आपका इलेक्ट्रिक बिल होगा वो आपको यहाँ शो होगा, कब का बिल है वो आपको शो होगा, क्या ड्यू डेट है उसका वो आपको शो होगा। हमारे केस में 4 जुलाई ड्यू डेट है, हम 4 जुलाई तक सबमिट कर सकते हैं इलेक्ट्रिक बिल। तो हमें ग्यारह सौ बाईस रुपये लगेगा और ये हमारा प्रीवियस अमाउंट है सात सौ अंठानवे का, जो कि हमने 19 मई को सबमिट कर रखा है। तो चलिए हम पे बिल कैसे किया जाता है वो हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पे टोटल अमाउंट 1122 का है, जो कि हमारे अमाउंट है वो आप देख सकते हैं। मोबाइल नंबर यहाँ आप डाल दीजिए। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पे आपका पेमेंट गेटवे का ऑप्शन आता है, जो कि बिल डेस्क और पे यू है। तो हमने बिल डेस्क को चूज किया है। फिर कंफर्म, कंफर्म पेमेंट करें। कंफर्म पेमेंट करने के बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे पे नाउ का ऑप्शन आ रहा है। पे नाउ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ एक पॉपअप आएगा, इसको ओके कर देंगे तो हमारा नया पेज एक खुल के रेडी हो जाएगा। देखिए हमारा नया पेज खुल चुका है। इसमें, इसमें आप देख सकते हैं कि क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन है, क्रेडिट कार्ड में वीज़ा, मास्टर कार्ड और रुपे कार्ड का ऑप्शन है। डेबिट कार्ड का ऑप्शन है, डेबिट कार्ड में भी Visa, Mastercard, Maestro card and RuPay card का ऑप्शन आ रहा है। अगर आपके पास इस सब के अलावा अगर किसी और बैंक, किसी का क्रेडिट कार्ड है, उसको आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, सिलेक्ट बैंक करके। और इंटरनेट बैंकिंग का ऑप्शन है, Axis banking, H D F C bank, I C I C I bank, Kotak Mahindra, S B I या कोई अदर बैंक है आपके पास, किसी अदर बैंक का नेट इंटरनेट बैंकिंग है तो आप इस पे जाके भी सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे हमारा नेक्स्ट ऑप्शन आता है क्यू आर पेमेंट का। क्यू आर भीम यू पी आई के थ्रू हो सकता है, नहीं तो यू पी आई, भीम यू पी आई के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं। चलिए तो हम क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करते हैं। हमने अपना सारा डिटेल भर लिया है। सारा डिटेल भरने के बाद हम मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे।
तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पे हम 1122 का पेमेंट कर रहे हैं। ये हमारा फ़ोन नंबर है, ये हमारा कार्ड नंबर है, सारा कुछ आ गया। आपको एक ओटीपी आपके अकाउंट फ़ोन पे आएगा, आपको उसको यहाँ डालना है। ओटीपी डालने के बाद यहाँ सबमिट पे क्लिक करें। सबमिट पे क्लिक करने के बाद थोड़ा रुकना है आपको। यहाँ देखिए हमारा पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। आप इसको प्रिंट भी कर सकते हैं। सेव एज पीडीएफ करके हम यहाँ सेव कर लेंगे इसको। तो ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और हमें ढेर सारा प्यार दें। और हम आगे वीडियो में देखेंगे कि कैसे हम पेमेंट को इंस्टॉलमेंट में पे कर सकते हैं, तो उस वीडियो को भी आप देखें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें हमें। यहाँ देखिए हमें सेव का ऑप्शन आ रहा है, हम यहाँ सेव कर लेते हैं। धन्यवाद।